नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। कतर में आठ भारतीयों की सजा के खिलाफ अर्जी स्वीकार। डीपफेक अब सोशल मीडिया कंपनियों पर होगी एफआईआर। तेरह दिन बाद भी उम्मीद की सुबह कब, इंतजार। मजदूरों तक पहुंचने में अब सरिये की बाधा रोकी ड्रिलिंग। अफगान दूतावास बंद होने के कुछ घंटों बाद वाणिज्य दूत ने कहा, नहीं होगा बंद। सोलह मित्र देशों के शांति दूतों ने भारतीय जवानों के साथ यूएन की ट्रेनिंग पूरी की। थाईलैंड में विश्व हिंदू कांग्रेस का उद्घाटन, दुनिया एक परिवार, सभी को आर्य बनाएंगे, मोहन भागवत ने कहा। तेलंगाना में वादों की बौछार, आरोपों से घेराबंदी। अमित शाह का वादा, हम मुस्लिम आरक्षण खत्म करेंगे, एससी, एसटी और ओबीसी को आरक्षण देंगे। कर्नाटक के मुस्लिम अनाथालय में 200 बच्चों को शिक्षा न देने का मामला, देश के मुस्लिम अनाथालय बाल आयोग के रडार पर, पंद्रह दिन में रिपोर्ट मांगी। पत्रकार सौम्या विश्वनाथ के हत्यारों को सजा आज सुनाएगी दिल्ली की साकेत कोर्ट। एसटीएस की गिरफ्त में है मालिक दीपक सिंगल, धोलापाली से कमाए काले धन से बनाई सोया फैक्ट्री। बुरहानपुर से बारह पिस्टल लेकर निकले पंजाब के पांच तस्कर पकड़ाए, बोले हत्याओं का बदला लेने खरीदे। ज्ञानवापी के तहखाने पर सुनवाई एक हफ्ते टली। मुंबई एयरपोर्ट उड़ाने की धमकी, बिटकॉइन मांगे। राजस्थान में 119 सीटों के लिए मतदान आज। ट्रेनों में स्लीपर जनरल कोच घटे, एसी कोच बढ़े ताकि आय बढ़े। अमिताभ ने 16,000 वर्ग फीट का बंगला प्रतीक्षा बेटी के नाम किया। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।